तो भैया 2025 Board Exam के लिए कुछ ऐसे टॉपिक बता दीजिए जो कि पढ़ लें और 100% आ जाए साइंस का। तो बिल्कुल आपके लिए ही यह वीडियो होने वाली है। Class 10th Science 2025 board exam के लिए मैं ऐसे कुछ टॉपिक आपके लिए लेकर आ चुका हूं जिन्हें आप पढ़ लेंगे तो 100% इन्हीं में से आएगा, इससे बाहर एक क्वेश्चन भी नहीं आएगा। टोटल मैं 50 टॉपिक बताऊंगा। टोटल कितने टॉपिक बताऊंगा? 50 टॉपिक, जो कि चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 14 तक सारे चैप्टर इसी में कवर रहेंगे। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है, कहीं भी वीडियो को स्किप नहीं करना है कि कहीं भगा भगा के देख लो, ऐसा नहीं करना है, आपको वीडियो को पूरा देखना है। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको एक एक टॉपिक बताते चलते हैं कि कौन कौन से आपको टॉपिक यहाँ पर पढ़ने हैं। तो देखो, सबसे पहले मैं बताऊंगा आपको केमिस्ट्री से। केमिस्ट्री मतलब क्या होता है दोस्तों? रसायन विज्ञान। हिंदी इंग्लिश सब कुछ आपको बताते चलूंगा, कहीं कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और पूरा 2025 Board Exam आपको बहुत बढ़िया जाएगा। केमिस्ट्री मतलब क्या होता है? रसायन विज्ञान, ठीक है, रसायन विज्ञान। तो चलो अब आपको बताता हूं इसमें से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और देखो, सबसे पहला जो टॉपिक है आपको पढ़ना ही पढ़ना है 100%, रासायनिक समीकरण संतुलित करने की विधि। बहुत सारे बच्चे इसको नजरअंदाज करते हैं कि आखिर ये आ भी सकता है क्या, तो मैं कहूंगा बिल्कुल आएगा। रासायनिक समीकरण संतुलित करने की विधि आप पेपर उठा के देख लो, चाहे आप 2024 का पेपर देखोगे, चाहे आप 23 का देखोगे, चाहे 22 का देखोगे। अब देखो हर साल में क्या होता है, जैसे 2024 में 7 सेट बनते हैं पेपर के, टोटल 1 2 3 4 5 6 7, टोटल 7 सेट बनते हैं। फिर इस साल में भी 7 सेट बनेंगे, इसमें भी 7, तो इनमें से एक ना एक सेट में 100% ये आया हुआ है। तो आप अगर देखेंगे तो मिल जाएगा, नहीं तो अनसॉल्व में आप देख लीजिएगा। उसके बाद देखो जो दूसरा टॉपिक है, संयोजन तथा वियोजन अभिक्रिया। संयोजन तथा वियोजन, अब देखो नाम से ही लग रहा है संयोजन मतलब संयोग होना, जैसे ये माइनस माइनस मिलके भर प्लस बन जाएगा, बस समझ लो संयोजन मतलब दो चीजें आपस में जुड़ जाएंगी, ठीक है। और वियोजन मतलब अलग हो रही हैं, तो संयोजन वियोजन अभिक्रिया पढ़नी बहुत जरूरी है। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट अभिक्रिया है, सॉरी अभिक्रिया नहीं है, वह है अम्ल क्षार तथा लवण। अम्ल क्षार तथा लवण ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है। अब इसमें क्या क्या कहोगे भैया, आखिर इसमें क्या क्या हम पढ़ेंगे, तो इसमें जो आपको पढ़ना होगा वो सबसे पहले तो परिभाषा, इसकी परिभाषा आपको तैयार करनी होगी, और दूसरा जो है वह है उदाहरण। परिभाषा और उदाहरण ये आपको तैयार करना होगा। अब देखो उसके बाद क्या आता है, फिर ऊष्माक्षेपी तथा ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया तथा ऊष्माशोषी अभिक्रिया ये आपको तैयार करना होगा। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया किसे कहते हैं, अब देखो ऐसे आ जाएगा, जैसे इसकी पूछ लेगा कि इसकी परिभाषा लिखें, ठीक है, और इसका उदाहरण भी पूछ सकता है, उदाहरण, ऐसे ऐसे पूछ लेगा, तो ये देख लेना। बहुविकल्पीय में भी आएगा और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन ये सब जो होते हैं इनमें भी आएगा। फिर आता है बेकिंग सोडा बनाने की विधि। अब देखो जो बेकिंग सोडा बनाया जाता है वो कैसे बनाया जाता है, इसकी बनाने की पूरी विधि आपको जाननी है, आपको पूरी लिखनी है कि बेकिंग सोडा कैसे बनाया जाता है कैसे नहीं, ये पूरा। अब इसके बाद आता है धावन सोडा बनाने की विधि। अब देखो बेकिंग सोडा, धावन सोडा, इसमें से एक खाने वाला सोडा होता है और एक धोने वाला। तो आपका एक क्वेश्चन है, आप लोग मुझे कमेंट में जरूर से बताना कि इसमें से कौन सा सोडा खाया जाता है, कौन सोडा खाया जाता है और कौन धोया जाता है। मतलब सोडा नहीं, जैसे आप धोया मतलब कि कपड़े वगैरह धोने में कौन सा यूज होता है। उसके बाद देखो एक अभिक्रिया आ रही है जो कि पढ़नी बहुत जरूरी है। अब ये देखो अभिक्रिया क्या है, उदासीनीकरण अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया है? उदासीनीकरण अभिक्रिया। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, काफी बार पेपर में आई है। और इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट तो ये वाला है, plaster of Paris. Plaster of Paris ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब मैं कह दूं अगर वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये पढ़ना आपको एकदम कंपलसरी है, हंड्रेड परसेंट कंपलसरी है, ठीक। प्लास्टर ऑफ पेरिस। अब इसमें हो सकता है दे दे आपको प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने की विधि, उसका उपयोग, और इसका दे देगा रासायनिक सूत्र, रासायनिक सूत्र, ठीक है। तो ऐसे भी दे सकता है, तो इसके लिए बिल्कुल आप तैयार रहना। अब फिर आता है नेक्स्ट, धातु एवं अधातु। धातु और धातु, अब कहोगे इसमें क्या पूछेगा, इसमें परिभाषा पूछ लेगा और उदाहरण, जैसे पूछ लिया कि धातु की परिभाषा बताइए और उदाहरण, तो आप बताओगे कि धातुएं चमकीली होती हैं और धातुएं में तन्यता का गुण पाया जाता है, इनमें आघातवर्धनीयता नहीं होती है। जैसे अधातुएं पूछ लेगा तो अधातुएं तन्यता का गुण नहीं पाया जाता है और ये चमकीली नहीं होती है। अगर आपको धातु की परिभाषा पता है तो अधातु की आप बना सकते हो अपने मन से, ठीक। अब जैसे विद्युत रासायनिक श्रेणी है, ये भी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपको पूरा बुक नहीं पढ़ना है ना तो आप यही यही टॉपिक पढ़ लेना, आपका काम पूरा हो जाएगा, ठीक है। पूरा बुक पढ़ने से बढ़िया है आप यही टॉपिक पढ़ लोगे तो आपका पूरा काम यहीं से निकल जाएगा। देखो विद्युत रासायनिक श्रेणी ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद आता है संतृप्त तथा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। अच्छा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसकी क्या क्या पूछा है, परिभाषा एवं उदाहरण, संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन पूछ लेगा। उसके बाद फिर आता है सजातीय श्रेणी, परिभाषा एवं उदाहरण। अब ये क्या है, सजातीय श्रेणी है, तो इसकी परिभाषा और उदाहरण इसका लिखना पड़ेगा सजातीय श्रेणी का, ठीक। फिर है आईयूपीएसी नामकरण, आईयूपीएसी नामकरण ये आपको बताना है।
उसके बाद है एस्टलीकरण अभिक्रिया, फिर साबुनीकरण अभिक्रिया। ये दोनों अभिक्रियाएं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा वेरी इंपॉर्टेंट की श्रेणी में आप रख सकते हो। वैसे जितना आपको बता रहा हूँ ना टॉपिक, सारे ही बेहद इंपॉर्टेंट है और इन्हीं को पढ़ लोगे हंड्रेड परसेंट इनमें से ही आएगा दो हज़ार पच्चीस Board Exam में, बाहर से एक क्वेश्चन भी नहीं आएगा। चलो ये तो हो गया केमिस्ट्री। अब आपको बताते हैं आगे। अब देखो इसके बाद आता है जीव विज्ञान। अब जीव विज्ञान की इंग्लिश क्या होती है? बायोलॉजी। भैया बहुत लोगों का बहुत इंटरेस्ट रहता है बायोलॉजी में, तो इसका कुछ इंपॉर्टेंट चीजें इसमें देखो, जितनी चीजें लिखा हूं इतनी चीजें इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान रखना। ये जो भी टॉपिक है इनका आपको डेफिनीशन, ठीक है, इनका डेफिनीशन जरूर याद करना है, प्लस फिगर भी, डेफिनेशन प्लस फिगर, ये आपको जरूर से तैयार करना है, ये जितने भी मैं बता रहा हूं, ठीक। अब देखो सबसे पहला क्या है, सबसे पहला है श्वसन तंत्र। स्वतंत्र श्वसन तंत्र <laughs> देखो श्वसन तंत्र, ठीक है, ये इसका डेफिनेशन आपको तैयार करना पड़ेगा। डेफिनेशन मतलब क्या होता है, इसकी परिभाषा, और जब आप परिभाषा तैयार कर लोगे तो उसके बाद आएगा फिगर कि इसका चित्र कैसे बनेगा, ये भी आपको तैयार करना होगा। अब इसके बाद देखो जो हमारा सेकंड है वह है पाचन तंत्र। इसमें तंत्र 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 बहुत सारे तंत्र होंगे, तंत्र मंत्र सारा इसी में फूक दिया गया है बायोलॉजी में, ठीक। देखो पाचन तंत्र है तो ये पाचन तंत्र, ठीक, इसका भी परिभाषा और फिगर जरूर से, ये जितने मैं बता रहा हूँ मुझे बोलने की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए, आप लोग परिभाषा और फिगर दोनों ही तैयार करना। इसके बाद आता है उत्सर्जन तंत्र, ठीक, उत्सर्जन तंत्र, इसकी भी परिभाषा वगैरह तैयार कर लेना। अच्छा ये देखो लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन, ठीक, जो कि sexual reproduction and unsexual reproduction, ये बताना है। अब इसके बारे में इसमें फिगर आपको पढ़ना है, और क्या पढ़ना है, फिगर प्लस इसकी डेफिनेशन, और इसमें बहुत सारे टॉपिक हैं उनको कवर करना होगा, ठीक है। इसमें ही शायद आपका परिवार नियोजन भी आता है, तो ये सब पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद है पुष्प की संरचना। पुष्प की संरचना किस प्रकार से होती है, कैसे नहीं। अब इसमें देखो काफी सारी चीजें रहेंगी, इस देखो फिगर तो मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है, फिगर आप खुद ही कर लोगे ना तैयार। इसके बाद देखो परागण, ये भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फिर है नर और मादा जनन तंत्र, नर और मादा जनन तंत्र, ठीक, इसका भी फिगर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो आप लोगों को तैयार करना है, ठीक। अब इसके बाद चलो आगे बढ़ते हैं। मेंडल के अनुवांशिकता के नियम। ये जो मेंडल ने जो एक प्रयोग किया था, टमाटर मटर, मटर क्या था, मटर था ना, मटर के ऊपर, तो ये जो अनुवांशिकता का जो मेंडल ने नियम दिया था ना, ये सब आपको तैयार करना है। हालांकि ये सब काम आपको आगे चल के कहीं नहीं आएगा, जब कोई खास ही देखो सौ अगर चीजें हैं तो उनमें से एक आध दो जगह ही आपका ये सब काम आएगा, लेकिन क्या करोगे, Board Exam है, अगर आपको परसेंटेज चाहिए तो उसके लिए पढ़ना पड़ेगा, तो पढ़ लो आप। बाकी जिनका इंटरेस्ट है बायोलॉजी में या फिर केमिस्ट्री या फिजिक्स में, वो अच्छे से एकदम तैयार कर ले, जिनको डॉक्टरी वगैरह में जाना है सब चीजें के लिए। अब देखो डीएनए और आरएनए में अंतर, ठीक, डीएनए और आरएनए। आरएनए का फुल फॉर्म राइबोन्यूक्लिक एसिड और डीएनए डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक, इनमें अंतर बताना है। उसके बाद है तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र आपको तैयार करना है, इसका फिगर काफी इंपॉर्टेंट रहता है, फिगर काफी बार पूछा जाता है तंत्रिका तंत्र का, तो ये आपको तैयार करना है। उसके बाद आता है मानव मस्तिष्क, ये जो है मानव मस्तिष्क, ठीक, मतलब ह्यूमन ब्रेन, ये तैयार करना है। अब इसके बाद देखो क्या आता है, इसके बाद आता है लिंग निर्धारण की प्रक्रिया। लिंग निर्धारण की प्रक्रिया ये तैयार करना है। और फिर एक संकर एवं द्विसंकर संकरण, एक संकर और द्विसंकर संकरण, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको तैयार करना है। आप कहोगे चलो भैया हमारा केमिस्ट्री भी हो गया, केमिस्ट्री भी हो गया प्लस फिजिक्स। तो देखो केमिस्ट्री और क्या किया मैंने, फिजिक्स तो आपको बता दिया, अच्छा फिजिक्स नहीं बताया, केमिस्ट्री क्या बताया, बायोलॉजी बताया, ठीक है। अब ये जो फिजिक्स अच्छा बच गए हैं इनको भी आपको मैं बता देता हूँ, इनके कौन कौन से टॉपिक हैं जो कि आपको पढ़ने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो देखो इसका जो फिजिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, फिजिक्स, फिजिक्स का हिंदी क्या होती है, भौतिक विज्ञान, ठीक। अब ये जो तीनों टॉपिक है ना, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, सब एक ही बुक के हैं, ऐसा नहीं कि सब अलग अलग है टेंथ में, नहीं, ये इलेवेंथ से आपकी अलग बुक होगी, अभी तो सेम में ही है। तो इसका जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको पढ़ना जरूरी है। उसके बाद आता है, अब देखो इनमें से एक आध टॉपिक दो टॉपिक कटते रहते हैं, जुड़ते रहते हैं, तो इन पर इतना ध्यान नहीं देना। मैं देखा हूँ कभी कभी बच्चे ऐसे कमेंट करने लगते हैं कि भैया ये टॉपिक तो कट गया है, ये वाला बचा है, तो ये सब नहीं देखना है आपको, बस जो मैं बता रहा हूँ इतना तैयार करना है, ठीक। आपके आगे भी ये सब काम देगा। क्या अगर इसमें कट गया तो आपके इलेवंथ में नहीं होगा? बिल्कुल होगा, ठीक। तो देखो हालांकि इसमें कटा नहीं है। अब देखो अवतल उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब, अवतल उत्तल दर्पण से जो प्रतिबिंब बनता है ये आपको तैयार करना है। अब इसके बाद है लेंसों से प्रतिबिंब का निर्माण। जो लेंस होते हैं, जो ऐसे देखो लेंस होते हैं ना, अवतल लेंस उत्तल लेंस क्या क्या रहता है, इनसे प्रतिबिंब का निर्माण ये तैयार करना है। ये जो टॉपिक है ये टॉपिक तैयार करना है, इसकी परिभाषा परिभाषा तैयार करनी है। अब ये निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष, इसमें क्या क्या तैयार करना रहेगा, देखो इसमें आपको इसकी परिभाषा तैयार करनी होगी, ठीक। ये काफी ज्यादा, अब जैसे उदाहरण भी दिया जा सकता है, उदाहरण भी आपको तैयार करना रहेगा। तो ये आप कर लेना। उसके बाद आता है लेंस की क्षमता। लेंस की क्षमता ये भी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है मैं वही बता रहा हूं कि हाँ यही यही टॉपिक आपको तैयार करने हैं। और जो एकदम से ही इंपॉर्टेंट है हंड्रेड परसेंट मतलब चांसेस है कि हाँ ये पचास टॉपिक पढ़ लोगे तो इनसे बाहर नहीं आएगा, नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आपके इन्हीं में से फंसेंगे, तो मैं ये बता रहा हूँ। अब देखो लेंस की क्षमता बता दिया आपको, इसको तैयार करना है। और दिक्कत मत लेना अगर आपको ये सब नहीं मिले तो, क्योंकि मैं खुद इसी चैनल पर आपको पढ़ा दूंगा सारी चीजें। लेंस की क्षमता हो गई, ओम का नियम हो गया, ये सारी चीजें, निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, अगर आप कहोगे कमेंट करोगे कि भाई सब पढ़ा दो तो सारी चीजें पढ़ा दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट में, कोई भी पैसे नहीं लगेंगे, तो आप देख लेना। उसके बाद देखो आता है लेंस की क्षमता हो गया, ठीक। ओम का नियम, ये आता है ओम का नियम, इसको तैयार करना है आपको। फिर आता है मानव नेत्र। मानव नेत्र ये क्या है, ह्यूमन आई, ठीक, मानव नेत्र। अब इसमें मानव नेत्र का फिगर भी पूछा जा सकता है, इसमें जितनी चीजें होती हैं जैसे आयरिस वगैरह हो गया, कार्निया हो गया, ये सब चीजें। फिर आता है विद्युत प्रतिरोध, ठीक, विद्युत प्रतिरोध ये तैयार करना है। और उसके बाद है विद्युत धारा, विद्युत धारा, ठीक। अब फिर आता है श्रेणी क्रम संयोजन, समांतर क्रम संयोजन, थोड़ा और ऊपर कर देता हूँ। फिजिक्स में थोड़ा ज्यादा टॉपिक है, आप देख रहे होगे ये इतने टॉपिक है। और अभी लास्ट में मैं एक आपको बहुत जबरदस्त चीज बताऊंगा, उसके लिए आप पूरा वीडियो देखते रहो। तो श्रेणी क्रम संयोजन और समांतर क्रम संयोजन। इसके बाद आता है चुंबकीय बल रेखाएं, चुंबकीय बल रेखाएं, ठीक। फिर आता है बायोसेवर्ट का नियम, और फिर फ्लेमिंग के दाएं और बाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग का जो दायां हाथ का नियम दिया गया था और जो बायां हाथ का नियम। उसके बाद है मैक्सवेल के दक्षिण, मैक्सवेल के दक्षिणावर्त पेंच का नियम, और उसके बाद है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, फिर है फैराडे के नियम, ओजोन परत का अपक्षय, फिर ऊर्जा के स्रोत। इतनी चीजें हैं। और ये जितनी भी चीजें हैं ना एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ऐसा मत समझना कि इसमें से कोई भी टॉपिक आप छोड़ देंगे, क्योंकि अभी छोड़ दोगे तो जब एग्जाम एकदम नजदीक आ जाएगा तब आपको पढ़ना पड़ेगा। इस वजह से आप अभी से ही पूरा अच्छे से तैयार कर डालो ताकि एग्जाम के टाइम पे आपको बिल्कुल भी किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। अब देखो एक चीज जो मैं बताने वाला था, अगर आपको कहीं भी कोई भी दिक्कत आती है तो मैं आपको इंस्टाग्राम आईडी बता दे रहा हूं, इस पर मुझे आप डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो, जो कि क्या है ये देख लो, Piyush Maurya, ठीक है, Piyush Maurya एक हज़ार एक, इस पर मुझे आप डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो अगर आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो। बाकी इस वीडियो को लाइक करना और 2025 Board Exam की अगर आप भी तैयारी कर रहे हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लो।